एनसी और पीडीपी का आपने नाम लिया। देखिए, मैं आपको समझाना चाहता हूं, कई सालों से इनकी सत्ता रही, आप एक बार नजर मार लीजिएगा कि इन्होंने jammu के लिए क्या किया। अगर मैं जे एंड के सर्विस कमीशन की बात करता हूं, उसमें भी 80 और 20 की स्ट्रेटेजी इन्होंने अपनाई। 80% ये kashmir ले गए। बर्फ उधर पड़ती है तो jammu में कहीं बर्फ नहीं पड़ती है महाराज, दसो ना, कहीं बर्फ नहीं पड़ती इधर, भद्रवाह जाओ कोई बर्फ नहीं पड़ती, kashmir ही बर्फ पड़ती छड़ी। मैं Dogra Swabhiman Sangathan Party के साथ इसलिए जुड़ा हूं क्योंकि ये वाहिद डोगरा स्वाभिमान संगठन एक पार्टी है जो jammu के डोगरों की बात कर रही है, धर्म और पक्षपात के खिलाफ नहीं है, सब धर्मों का मेल है। क्योंकि हिंदू हो, मुसलमान हो, सिख हो, ईसाई हो, अगर आप हमारे महाराजों की सभा देखते, उसमें गुलाब सिंह जी थे, हरि सिंह जी थे, उसमें सभी धर्मों का मेल था। बीजेपी जब से आई है, आपको पता है बीजेपी का ज़्यादा वजूद नेशनल में है। बीजेपी ने हमेशा से सौतेला व्यवहार किया jammu kashmir के साथ, क्योंकि इनको हमारी डाइवर्सिफिकेशन की नॉलेज नहीं है jammu kashmir की, इनको हमारी जियोग्राफिकल की नॉलेज नहीं है, इनको हमारी ट्रेन्स की नॉलेज नहीं है, जो हमारी टेरेन्स है, जो हमारी टफ टेरेन्स है, जैसे मान लीजिए हिली एरिया है, डिफरेंट है, इनको they don't have any knowledge about Jammu and Kashmir. हमारे jammu के डोगरे ये नहीं समझेंगे कि हमारी ग्रोथ और डेवलपमेंट, हमारे jammu को युवाओं को रोजगार मिल रहा है कि नहीं, हम डेवलप्ड हो रहे हैं कि नहीं। एक तरफ से हम देखते रहेंगे कि धर्म हमारा अच्छा हो रहा है, सब चीज़ें हो रही है, दूसरी तरफ से हमारे घर के जो बच्चे हैं, नौजवान हैं, वो बेचारे, अ, एग्जाम की तैयारी करके बैठे, तैयारी करने जा रहे, स्कैम आ गया, वो बेचारे को रोजगार खत्म हो गया।
हर एक व्यक्ति की या हर एक नेता की ये चाहत होती है कि वो ऐसी पार्टी के साथ जुड़े जिस पार्टी के साथ उसका आगे फ्यूचर बन सके, करियर बन सके और आगे जाके जो है राजनीति में कहीं ऊंचाइयों को छुए। आ, लेकिन इस समय हमारे साथ एक ऐसे युवा हैं जिन्होंने जिस पार्टी का दामन थामा है, अभी उस पार्टी की क्या पोजीशन है इस समय आप सब जानते ही होंगे, डोगरा स्वाभिमान संगठन, उसके साथ ये युवा नेता जुड़े हैं। Lakshya Bali हमारे साथ हैं और Lakshya Bali इस समय, अ, डोगरा स्वाभिमान संगठन के साथ, अ, एक युवा नेता के तौर पर जुड़े हैं, क्योंकि उनकी जो आइडियोलॉजी है कि jammu को लेकर, कि jammu एक अपने आप में एक रियासत होनी चाहिए, उसको लेकर ये चले हैं और उनकी इस आइडियोलॉजी को ये मानते भी हैं और चौधरी लाल सिंह के काफ़ी प्रशंसक भी हैं। आ, मेरे साथ इस समय मौजूद हैं आ, आ, Lakshya, मुझे ये बताएं कि यहाँ एक तरफ लोग बड़ी-बड़ी पार्टियों की तरफ जाते हैं, भारतीय जनता पार्टी, नेशनल कॉन्फ्रेंस, पीडीपी या और कई अन्य पार्टियां हैं, और आपने Dogra Swabhiman Sangathan Party को ही चुना, क्या वजह?
देखिए, मैं आपको अरुण जी बताना चाहता हूँ, पहले आपका शुक्रिया अदा करना चाहूँगा कि आपने मुझे jammu की जनता के सामने आवाज़ रखने का मौका दिया। देखिए अरुण जी, मैं बताना चाहता हूँ आपको कि आपने जिस तरह से पार्टियों का नाम लिया, एनसी और पीडीपी का आपने नाम लिया, देखिए मैं आपको समझाना चाहता हूँ, कई सालों से इनकी सत्ता रही, आप एक बार नज़र मार लीजिएगा कि इन्होंने jammu के लिए क्या किया। अगर मैं जे एंड के सर्विस कमीशन की बात करता हूं, उसमें भी 80 और 20 की स्ट्रेटेजी इन्होंने अपनाई। 80% ये kashmir ले गए। बर्फ उधर पड़ती है तो jammu में कहीं बर्फ नहीं पड़ती है महाराज, दसो ना, कहीं बर्फ नहीं पड़ती इधर, भद्रवाह जाओ कोई बर्फ नहीं पड़ती, kashmir ही बर्फ पड़ती छड़ी। अगर दूसरी बात देखी जाए, फंड की बात की जाए, फंड में भी इन्होंने बड़ा भेदभाव किया हमारे jammu के साथ, नौकरियों में इन्होंने खिलवाड़ किया jammu के लोगों के साथ, कई सारी चीज़ों में हमारे साथ इतनी प्रताड़ना हुई है अरुण जी, मैं आपको बता नहीं सकता, बयान नहीं कर सकता, इतना मेरे अंदर आक्रोश है। आपकी बात बिल्कुल जायज़ है कि मैं इन पार्टियों के साथ जुड़ सकता था, इनके साथ कमान संभालता, तो मुझे आप जैसे तो कह रहे हैं कि इनमें फल लगे हैं, तो मुझे लग, लगता कि मेरे को इतनी मेहनत करने की जरूरत नहीं पड़ती जितनी कर रहा हूँ। तो मैं आपको कहना चाहता हूँ कि मैं Dogra Swabhiman Sangathan Party के साथ इसलिए जुड़ा हूँ क्योंकि ये वाहिद डोगरा स्वाभिमान संगठन एक पार्टी है जो jammu के डोगरों की बात कर रही है, धर्म और पक्षपात के खिलाफ नहीं है, सब धर्मों का मेल है, क्योंकि हिंदू हो, मुसलमान हो, सिख हो, ईसाई हो, अगर आप हमारे महाराजों की सभा देखते, उसमें गुलाब सिंह जी थे, हरि सिंह जी थे, उसमें सभी धर्मों का मेल था।
लेकिन मुझे एक बात बताएं कि यहाँ पर आप बात कर रहे हैं Dogra Swabhiman संगठन की, चौधरी लाल सिंह की, जो कि jammu की आवाज़ उठाते हैं, jammu के लोगों के उनके हक के लिए लड़ रहे हैं, तो क्या वजह क्या है कि लोगों का जो समर्थन देखने में तो मिलता है, लेकिन जब कोई इलेक्शन की बारी आती है, वोटों की बारी आती है, तो उनको कोई वोट देता ही नहीं?
देखिए, इस बारे में मैं आपको इतना ही कहूँगा कि मैं ईडी के बाद इनसे जुड़ा, ठीक है, जिस तरह से जज्बात मैं युवा के नाते के लेके चला हूँ jammu में, और कई बार मैंने उनके सामने भी अपने जज्बात रखे हैं, तो ये चीज़ आपको बुलंद जो मेरी आवाज़ दिखेगी आने वाले समय में युवाओं के साथ दिखेगी। दूसरी बात मैं कहता हूँ वोट स्ट्रेटेजी। वोट स्ट्रेटेजी क्यों है कि पहले हम मोनोपोली में चल रहे थे। मोनोपोली क्या थी? एनसी और पीडीपी। उसके खिलाफ कोई हमारी स्टेट पार्टी नहीं थी, स्ट्रांग नहीं थी, रीजनल पॉलिटिक्स नहीं थी हमारी। बीजेपी जब से आई है, आपको पता है बीजेपी का ज़्यादा वजूद नेशनल में है। बीजेपी ने हमेशा से सौतेला व्यवहार किया jammu kashmir के साथ, क्योंकि इनको हमारी डाइवर्सिफिकेशन की नॉलेज नहीं है jammu kashmir की, इनको हमारी जियोग्राफिकल की नॉलेज नहीं है, इनको हमारी ट्रेन्स की नॉलेज नहीं है, जो हमारी टेरेन्स है, जो हमारी टफ टेरेन्स है, जैसे मान लीजिए हिली एरिया है, डिफरेंट है, इनको they don't have any knowledge about Jammu and Kashmir. They are always trying to claim any person to sit over there and just exploit Jammu Kashmir. मैं क्यों चाहता हूं कि डोगरा स्वाभिमान संगठन का एक वजूद खड़ा हो jammu में, ताकि एनसी वर्सेस Dogra Swabhiman Sangathan Party हो, पीडीपी वर्सेस Dogra Swabhiman Sangathan Party हो, और हमारा एक रीजनल स्ट्रेंथ बने। अब मैं आपको बताता हूं कि आपने कहा कि इनको वोट क्यों नहीं मिलते। बीजेपी जो आज के समय में कर रही है वो धर्म का एक डाइल्यूजन कर रही है, आपको पता है। हम भी हिंदू हैं, मैं भी हिंदू हूं, मैं गर्व से कहता हूं, मैं कई सभाओं में जाकर मैंने अपने राम जय श्री राम के नारे भी लगाए और मैंने कहा मैं हिंदू हूं। लेकिन मैं आपको अरुण जी कहना चाहता हूं कि जब तक हमारे jammu के डोगरे ये नहीं समझेंगे कि हमारी ग्रोथ और डेवलपमेंट, हमारे jammu को युवाओं को रोजगार मिल रहा है कि नहीं, हम डेवलप्ड हो रहे हैं कि नहीं, एक तरफ से हम देखते रहेंगे कि धर्म हमारा अच्छा हो रहा है, सब चीज़ें हो रही है, दूसरी तरफ से हमारे घर के जो बच्चे हैं, नौजवान हैं, वो बेचारे एग्जाम की तैयारी करके बैठे, तैयारी करने जा रहे, स्कैम आ गया, वो बेचारे को रोजगार खत्म हो गया, उन्होंने बेचारों ने पढ़ाई करनी थी।
ले, लेकिन जिस तरह आप आरोप लगा रहे हैं कि भारतीय जनता पार्टी एक धर्म की राजनीति करती है, विशेष धर्म की राजनीति करती है, तो उसी तरह जिस कठुआ, सांबा और jammu, ये ये ऐसी बेल्ट है यहाँ पर भी जो हिंदू बहुल सबसे ज़्यादा है, तो उस हिसाब से अगर हिंदू अगर उसकी बात अगर jammu की बात करते हैं तो उनको तो उनका साथ मिलना चाहिए।
मिला। देखिए मैं आपको बताना, मैं
क्या क्या वजह फिर क्या वजह है कि तब भी उनको साथ नहीं मिलता है?
देखिए मैं मैं आपको मैं आपको बता बिल्कुल सही, आपकी बात सही है बिल्कुल अरुण जी।
क्योंकि माना कि डाइवर्सिटी तो बाकी जगह भी है।
होता क्या है कि जो Dogra Swabhiman Sangathan Party है, हम उसको पहले मजबूत करना चाहते हैं। मजबूत कब होंगे? जब हमारी ही पार्टी के साथ डेल्यूजन होने लग जाएगी। फॉर एग्जाम्पल मैं कह रहा हूं कि Dogra Swabhiman Sangathan Party के साथ वर्कर्स जुड़ेंगे, अगर ज्यादा वर्चन, वर्क, वर्चस्व हो हमारा, हमारा वर्चस्व इतना हो कि हमारे साथ वर्कर जुड़े, हमारी स्ट्रेंथ शो हो, तो उसके बाद देखिए जितनी ही हमारे साथ काफिला जुड़ता जाता है उसी के तक मजबूत होती रहती है पार्टी।
लेकिन लेकिन हालात यहाँ पे कुछ और बता रहे हैं। हालांकि बड़े बड़े लेवल पर और काफ़ी जोर शोर से जो है इन्होंने एक मुहिम चलाई थी डोगरा स्वाभिमान संगठन ने कि jammu को अलग से स्टेट होनी चाहिए और इसका पूरा हक मिलना चाहिए। लेकिन फिर से बीजेपी, जिसे कि आप लोगों ने आरोप भी लगाया, ईडी आ गई। अब ईडी के बाद जिस तरह से स्वर बड़े डाउन हो गए हैं आजकल, वो उस लेवल में उस गरज से के साथ जो है लाल सिंह बोलते नहीं है अब यहाँ की गवर्नमेंट के खिलाफ या केंद्र की सरकार के खिलाफ। तो क्या लग रहा है कि क्या वजह है कि फिर आवाज़ क्यों डाउन होगी? क्या बीजेपी की वजह, ईडी की वजह से ये सब हो रहा है?
देखिए, शेर खामोश तब होता है जब उसे कोशिश की जाती है जख्म देने की। इन्होंने जख्म देने की कोशिश की, लेकिन अभी भी इनको पता लग गया है कि शेर का क्या जज्बा है। जब वहां पर दफ्तर बैठकर कोई एक मीडिया वाला उनसे पूछता है कि चौधरी साहब आ रहे हैं कि नहीं, तो उन्होंने कहा चौधरी साहब बोलिए ना, तो उनका वजूद पूरे jammu को उस टाइम समझ जाना चाहिए कि ये एक वाहिद आपके पास शेर डुग्गर बचा है नेता। ये शेर kashmir जिस तरह से आप सुनते आते थे कई सालों से, उसी तरह एक बुलंद आवाज़ के साथ आपको शेर डुग्गर एक नेता बचा है।
लेकिन
दूसरी बात मैं कहना चाहता हूँ आपको, आपने कहा कि आवाज़ की, मैं इसका बताना चाहता हूँ, हमारा शहीद दिवस, शहीदों को नमन करने का एक दिवस जो हर साल होता था, दो साल से हमारा नहीं हुआ क्योंकि कोरोना आ गया था। उससे पहले जो कुछ भी केसेस हुए आपको पता है, वो सब चीज़ें चली। उससे क्या होता है कि ये जो हमने शहीदी दिवस करते हैं, इसमें हमें एक वजूद खड़ा करना होता है, लोगों को एक मीटिंग्स करते हैं, हम लोगों को बताते हैं, आगे जाके बताते हैं। अब आपको पता है कोई भी चीज़ अगर ऐसे करे, ठीक है, अफवाहों, अफवाहों का जो भी मेला रखता रहे मैं उसमें नहीं जाऊंगा। मैं सिर्फ इतना कहूँगा कि जो भी हम कदम उठाएंगे तो वो डोगरों
मतलब आ, आपको आपका क्या कहना है कि इस शहीदी दिवस के इस मौके को आप एक जमर जन समर्थन के रूप में देखना चाहेंगे कि वहां पर सब लोग जुड़ें और उनसे बातचीत
नहीं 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 नहीं, जन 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 समर्थन, जन समर्थन के रूप में नहीं, जन एक आश्वासन कि शहीदों के लिए शहीद को याद कर रहा है कोई, जन के जन जन के मन में एक भावना हो।
ले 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 ले, ले, ले बिल्कुल सही, मैं क्योंकि मैं भी अटेंड कर चुका हूं उन्होंने जितनी बार, क्योंकि हर बार करते थे वो, बिल्कुल बिल्कुल करते नहीं, मैं मैं मानता हूं, लेकिन यहाँ खबरें तो कुछ और भी चल रही हैं कि हाल ही में चल रही हैं कि जिस तरह से ईडी के दो तीन छापे हुए, उनको जेल भी जाना पड़ गया।
शहीदों को देखिए कितने कितने बेहतरीन तरीके से नमन करते हैं।
उसके बाद कहीं ना कहीं खबर तो ये आ रही थी कि वो बीजेपी ज्वाइन करने वाले हैं।
देखिए, खबरों के सिलसिले में नहीं फंसना चाहता मैं, और आपको मैं बताना चाहता हूँ, ये भेदभाव का सिलसिला मैं यहाँ भी देख रहा हूँ jammu में। आपको बताना चाहता हूँ, जब जब मैं सोशल एक्टिविस्ट के नाम पर मैं कई मुद्दे रखता था jammu kashmir के, यूपी बिहार की भी एक बात करता था कि वहाँ से जो हमारे साथ प्रताड़ना कर रहे हैं, तब आपको मैं बताना चाहता हूँ कश्मीरी सेंट्रिक्स मीडिया मेरे काफ़ी सपोर्टिव रहती थी, काफ़ी चीज़ें रहती थी। जब से इन्होंने मेरे को देखा कि चौधरी साहब के साथ मेरा वजूद और मेरा जो एजेंडा, मेरा डोगरा स्वाभिमान को एजेंडा लेके चला, jammu के हकों के लिए एजेंडा लेके रखा, तो आप मैं देख रहा था कि आस्ता आस्ता इन्होंने मेरी इमेज को भी डैमेज करने की कोशिश की है कहीं ऐसे क्रॉस क्वेश्चनिंग में। दूसरी बात, इन्होंने बुनियादी तत्व नहीं रखे आगे। मैं आपको बताना चाहता हूँ, जो भी ये मतलब, जो भी स्टोरियाँ उठती रहे, सब कुछ उठते रहे, मेरे से अगर सवाल करना है तो मैं पूछता हूँ, मुझसे बुनियादी सवाल करिए, मुझसे जज्बे वाला सवाल करिए। मैं सिर्फ jammu के लोगों को ये कहना चाहता हूँ कि आप जितना मर्जी अभी कहते रहें बीजेपी बीजेपी आएगी jammu में आएगी, इनको ये समझना पड़ेगा बीजेपी नेशनल, नेशनल पावर है।
पर मैं मैं एक चीज़ आपसे पूछना चाहता हूँ लक्ष्य, अभी आप बिल्कुल युवा हैं और युवा नेता हैं जहाँ तक मेरी जानकारी है इस पार्टी के, और काफ़ी होनहार भी हैं, वो बड़े मजे हुए और बड़े सीजन्ड लीडर हैं चौधरी लाल सिंह जी। लेकिन जितने जज्बात के साथ आप बोल रहे हैं कि कल को अगर उनका मन बदल गया कुछ और करने का कि नहीं भाई सियासत में आना है, यहाँ रहना है, तो कोई अगर कोalition करनी पड़ी या कुछ चेंज कर दी पार्टी, तो फिर आप जैसे युवाओं के जो दिल में इतना जज्बा है उसका क्या होगा?
देखिए, नहीं नहीं, बिल्कुल आपका, आपने बिल्कुल बेहतरीन सवाल, आपने बिल्कुल बेहतरीन सवाल किया और मैं ये बोलने वाला था आगे कि देखिए, ये कई सवाल मेरे से पहले भी मीडिया वालों ने पूछे और मैंने उनका जवाब क्या दिया।
मान मान लीजिए एक मन के मान लीजिए क्या क्या
मैंने कहा कि अगर Dogra Swabhiman Sangathan Party के साथ अभी मैं जुड़ा हूं ईडी के बाद, तो डोगरा स्वाभिमान संगठन मैं अपने दिल में और दिमाग में लेकर चला हूं, इसी पार्टी में रहूंगा। अब कई मीडिया वालों ने मुझे कहा वो चौधरी साहब चेयरमैन है, वो चले जाएंगे, वो चले जाएंगे। तो मैंने कहा कि कोई हमारी लत्तू फत्तू वाली पार्टी नहीं है, पहले डिस्कशन होगी, सब कुछ होगा, दलीलें रखी जाएंगी आगे, उस तरीके से अगर होगा। आप पहले क्यों इतनी स्टेटमेंट दे रहे हो, आप पहले क्यों ऐसी एक हवाबाजी खड़ी कर रहे हो पूरे jammu में, ये ताकि उस तरीके की कर रहे हो। मैंने इसलिए उनको कहा कि ये Lakshya Bali आप नाम नोट कर लेना कि डोगरा स्वाभिमान संगठन का मैं एक मकसद लेके चलूंगा, मैं आने वाले वक्त में jammu में चलूंगा। उन्होंने मुझे कहा कि वो चल जाएंगे, आप कैसे चलें? अरे भाई, उनकी फिर वही बात है ना, वो वो कहीं घुमाने की कोशिश करते हैं मुझे, मेरी इमेज को कहीं ना कहीं घुमाने की कोशिश करते हैं, इसको ट्रैप करने की कोशिश करते हैं इस लड़के का, क्योंकि मैं युवा हूँ, वो देखते हैं इसको ट्रैप करो कहीं ना कहीं बातों में। मैं ट्रैप के आने वाला नहीं हूँ, लेकिन मैं सिर्फ आपके चैनल के माध्यम से jammu के लोगों को हाथ जोड़कर विनती करना चाहूंगा कि आप इकट्ठे होएं, एक साथ दें। आपके लिए एक ही आवाज पार्टी Dogra Swabhiman Sangathan Party है। अगर आपको मैनिफेस्टो भी अभी हम बांटेंगे आने वाले टाइम में jammu में, आप देखेंगे कि हमारे मैनिफेस्टो पढ़ेंगे, उसमें आपके लिए ही लड़ाई है।
ठीक है, ठीक, चलिए चलिए, बिल्कुल। आ, देखिए, जी
और मैं कहना चाहता हूँ रीजनल पॉलिटिक्स बहुत जरूरी है jammu में अरुण जी, बहुत जरूरी है, बहुत जरूरी है।
ने बिल्कुल सही कहा कि जो रीजनल ताकत है वो होना बहुत ज़रूरी है और jammu की आवाज़ भी इस समय होना ज़रूरी है। आ, लेकिन जितना जोश इनमें नज़र आ रहा है बिल्कुल उसका सही इस्तेमाल होना चाहिए। लेकिन डोगरा स्वाभिमान संगठन में जिस तरह की इस समय थोड़ी स्थितियां चल रही हैं, हालांकि पता नहीं कि राजनीतिक तौर पर आगे क्या समीकरण बने, क्या बदल जाए, वो अभी कोई कुछ नहीं कह सकता। लेकिन अगर जिस तरह के, इस तरह के युवा अगर जुड़ेंगे तो मुझे लगता है बिल्कुल इससे फ़ायदा होगा Dogra Swabhiman Sangathan को और jammu की जो आवाज़ बनने की बात कर रहे हैं और उसको।